अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर में करेंगे हम product topology या कार्टेशियन product topology. इसकी डेफिनेशन पहले करते हैं। Product topology और कार्टेशियन product topology ये दोनों एक ही चीज़ के नाम है। हम इसकी डेफिनेशन करते हैं। Let X what tau X and Y what tau Y. ये हमने टॉ के साथ एक्स और इस टॉ के साथ वाई इसलिए लिखे है क्योंकि यहाँ पे हमारे पास दो टोपोलॉजीज होंगी। अगर एक topology होती है हम सिंपल टॉ लिख देते। अब दो topology होगी, दोनों के साथ टॉ लिखेंगे तो हमें पता ही नहीं चलेगा कौन सी किस किस पे बनाई गई है। तो ये topology टी टॉ एक्स जो ये एक्स पे जनरेट की गई है तो हमने इसके साथ एक्स लिख दिया है। टॉ वाई वाई से जनरेट की गई थी इसलिए हमने इसके साथ वाई लिख दिया है। X what tau X and Y what tau Y be two topological spaces हैं हमारे पास and X cross Y their product. X cross Y जो है वो इनका प्रोडक्ट है। The product topology on X cross Y is the topology generated by basis. X cross Y भी एक topology है, product topology है। वो कै, कै, कैसी topology है जो बेसिस से जनरेट की गई हैं। बेसिस कैसी हैं वो, उसे जिस तरह हमने बेस की पीछे डेफिनेशन की थी उसे बेस को डिनोट करवाया था बी से, उसी तरह इसे भी बी से डिनोट करवा रहे हैं। ये होगी किस फॉर्म की, you cross we की फॉर्म में। अब ये यू और वी क्या है, यू है हमारे पास ओपन सेट्स जो टॉ एक्स के हैं और वी है जो टॉ वाई के हैं। ये लिखा हुआ है कि you belong करता है टॉ एक्स से और we belong करता है टॉ वाई से। मतलब सिंपली ये है कि जो हमने टॉ एक्स और टॉ वाई बनाया था उन्हीं के जो हमारे पास ओपन सेट्स हैं उनकी आपस में प्रोडक्ट करवाएंगे तो हमारे पास जो जनरेट होगी उसे product topology कहेंगे। ठीक है, ये हमें आगे एग्जाम्पल करते हैं जिससे हमें इसके बारे में अच्छे से पता चल जाएगा। यहाँ यहाँ एग्जाम्पल में मेरे पास एक्स ए बी है और वाई जो है वन टू थ्री है। एक्स पे मैंने topology एक बनाई है फाई एक्स और सिंगलटन ए, और वाई पे मैंने topology बनाई है Y phi singleton one singleton two और वन टू। ये दो टोपोलॉजीज मैंने बना ली है। अब इसमें मैंने एक्स को कह दिया है you one, यानी कि एक टी टॉ वाई के जो मैं मैं हम मेरे पास ओपन सेट्स थे उसे मैंने यू से डिनोट करवाया, टॉ वाई के जो थे उसे वी से करवाया। अब एक तो ओपन सेट था नहीं जो सिंपल you कह देते, तो ओपन सेट इसमें काफ़ी थे तो इसलिए हमने you one you to का नेम दे दिया है। पहले वाले को you one कह दिया, दूसरे को you to कह दिया। इसमें पहले को V one V two V three और we four के नाम दे दिए। इसमें मैंने फाई को नाम नहीं दिया क्योंकि फाई के जब फाई के साथ प्रोडक्ट करवाएंगे तो फाई ही आ जाएगी, इसलिए उसे इतना मैंने यहाँ पे डिनोट नहीं करा, उसे डायरेक्ट ही मैंने लिख दिया है। ठीक है, ये यही इनके नाम लिखे हैं, जो नाम दे दिए वही आगे लिखे हैं। अब इनकी प्रोडक्ट कैसी होगी, पहले फाई की जो फाई के साथ प्रोडक्ट हो जाएगी वो फाई ही आ जाएगा। अब बाकी जो रहेगी इनकी हमने प्रोडक्ट करवानी है।
पहले you one we one के साथ होगा, फिर you one we to के साथ होगा, वी थ्री और we four के साथ होगा। उसी तरह U one cross V one, U one cross V two, U one cross V three, U one cross V four. यानी कि पहले इसके यू एक को इन सब के साथ करेंगे, फिर दूसरे करेंगे। You to को अब मतलब ए को इन सब के साथ हम करेंगे। एक you one, you to को किया वी वन के साथ, we to के साथ, वी थ्री के साथ और we four के साथ। ये हमारे पास बेसिस बन गया और इसे हम कहेंगे product topology. इसे मैंने you one we one इस तरह से किया है, यानी कि इतना बड़ा लिखना ना पड़े, नहीं तो बेसिकली जब होंगे you one we one से मतलब प्रोडक्ट होगा, मतलब एक्स जो होगा वो वाई के साथ प्रोडक्ट होगा, मतलब एक्स के अंदर कितने हैं ए बी और वाई के साथ क्या है वन टू थ्री। तो बेसिकली जिस तरह हम कार्टेशियन प्रोडक्ट करते हैं, प्रोडक्ट स्फीयर में लिखते हैं ए को वन के साथ, फिर ए को टू के साथ, फिर थ्री के साथ, बी को वन के साथ, टू के साथ, फिर थ्री के साथ प्रोडक्ट जिस तरह करते हैं उसी फॉर्म में लिखे जाएंगे जिस तरह हम प्रोडक्ट करते होते थे। एक मैं लिख के दिखा देती हूँ आप लोगों को, A B one two three, A की वन के साथ, फिर ए की टू के साथ, ए की थ्री के साथ, फिर उसके बाद बी की वन के साथ, बी की टू के साथ और बी की थ्री के साथ। ये जो U one cross V one है इसका मतलब ये है, यानी कि you one की क्रॉस प्रोडक्ट we one के साथ की गई है। इसी तरह बाकी सबका भी है कि ए है, इसकी फिर करेंगे हम, सॉरी you one की we one के साथ की थी, फिर इसके साथ करेंगे, आ जाएगा you one we to में वन है सिंगलटन, तो इसकी करेंगे ए की वन के साथ हो जाएगी, फिर बी के वन के साथ हो जाएगी। इसी तरह बाकी सबकी की हुई है, हमने सिंपली इसे इस तरह लिख दिया हुआ है।